Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, road rules and traffic sign series के ऊपर में ये उन्नीसवां वीडियो है। शुरू के 18 वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब फ्रेंड्स, कई बार आपने गौर किया होगा कि जो Municipal Corporation के लोग होते हैं, यानी कि जो नगर निगम वाले होते हैं, वो public road पे नो parking जोन में खड़ी गाड़ियों को अपने Towing वैन के जरिए टो करके ले जाते हैं या फिर Parking के Fine का Challan गाड़ी पे चिपका कर चले जाते हैं। अब India में मैक्सिमम लोगों को जो Parking और Towing से जुड़े नियमों की जानकारी नहीं होती है और इसी का फायदा नगर निगम वाले उठाते हैं। आगे इस वीडियो में आपको rules of the road regulations 1989 के सेक्शन 15 में दी गई जानकारियों के अनुसार बताऊंगा कि public road पे कहां-कहां पर गाड़ी खड़ी करने पे आपकी गाड़ी नगर निगम वाले टो कर सकते हैं, कहां-कहां पे गाड़ी खड़ा करना लीगल है, अगर Towing के समय आपकी गाड़ी का किसी भी तरह का कोई डैमेज हो जाता है तो आपका क्या राइट्स है, कितने घंटे तक गाड़ी खड़ी करने के बाद ही आपकी गाड़ी टो होगी और अलग-अलग गाड़ियों का Towing Fine और Parking Fine कितना है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा, वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर रोड क्रॉसिंग या रोड कॉर्नर के आसपास आप अपनी गाड़ी को पार्क करते हो तो आपकी गाड़ी टो किया जा सकता है। साथ ही अगर जेब्रा क्रॉसिंग के आसपास भी आप गाड़ी को पार्क करते हो तो आपकी गाड़ी को टो किया जा सकता है। इसके अलावा अगर जहां पे ट्रैफिक लाइट है उस लाइट के आसपास भी गाड़ी पार्क करने पे टो किया जा सकता है। साथ ही अगर आप कहीं पे अपनी गाड़ी को पार्क कर रहे हो और उसके आसपास जो ट्रैफिक साइंस का बोर्ड है वो लगा हुआ है और आपकी Parking की वजह से जो बोर्ड है वो छिप जा रहा है तो भी आपकी गाड़ी को टो किया जा सकता है। इसके अलावा अगर कहीं पे अप हिल हो, कहीं पे चढ़ान हो और उसके साइड पे आप अपनी गाड़ी को पार्क करते हो जो कि डेंजरस होता है बाकी के लोगों के लिए, तो भी गाड़ी को टो किया जा सकता है। साथ ही हम्प बैक्ड जो ब्रिज है उसके ऊपर में गाड़ी पार्क करने पे भी आपकी गाड़ी को टो किया जा सकता है। इसके अलावा अगर आप रोड के रॉन्ग साइड में, भले ही रोड के किनारे ही, लेकिन अगर आप अपनी गाड़ी को पार्क करते हो तो भी टो किया जा सकता है। इसके अलावा अगर आप जो फुटपाथ है वहां पे गाड़ी को पार्क करते हो या जो फुटपाथ का एज है वहां पे भी गाड़ी को पार्क करते हो तो भी गाड़ी को टो किया जा सकता है। इसके अलावा अगर आप Bus स्टॉप के आसपास, जिसके वजह से जो ट्रैफिक है वो जाम हो सकता है, तो वहां पे भी गाड़ी को टो किया जा सकता है। इसके अलावा जो स्कूल है या फिर जो हॉस्पिटल है उसके एंट्री गेट पे अगर आप अपनी गाड़ी को पार्क करके बहुत लंबे समय तक छोड़ देते हो तो भी गाड़ी को टो किया जा सकता है। अगर आप मेन रोड में जहां पे बहुत ही ट्रैफिक का फास्ट मूवमेंट है वहां पर अपनी गाड़ी को पार्क करके छोड़ देते हैं तो नगर निगम वाले गाड़ी को टो करके ले जाएंगे। साथ ही साथ आपने गौर किया होगा कि बहुत सारे रोड्स में सॉलिड व्हाइट लाइन होते हैं तो उन रोड्स में भी गाड़ी को पार्क करना मना है। और आपने ये भी गौर किया होगा कि चाहे टू लेन हो चाहे फोर लेन हो, हर एक रोड का कुछ चौड़ाई होता है, तो उस चौड़ाई के अंदर भी अगर आप अपनी गाड़ी को पार्क कर देते हो तो फिर Towing वैन वाले आपकी गाड़ी को टो करके ले जाएंगे। इसके साथ ही अगर आप किसी पार्क्ड vehicle, जो पूरा पहले से vehicle लगा हुआ है वो तो सही जगह पे लगा हुआ, उससे जस्ट पीछे सटा के आप अपनी गाड़ी को पार्क कर देते हो या उसके जस्ट बगल में गाड़ी को पार्क कर देते हो, जिससे कि बाकी की गाड़ियों को निकलने में प्रॉब्लम हो रहा है, तो उस टाइम पे भी Nagar nigam वाले आपकी गाड़ी को टो करके ले जा सकते हैं। इसके अलावा जहां पे नो Parking जोन लिखा हुआ है, अगर वहां पे आप अपनी गाड़ी को पार्क करते हो तो फिर जो Nagar nigam वाले हैं वो गाड़ी को टो करके ले जाएंगे। तो ये सारी ही जो जगह है वहां पे नो Parking है और इन जगहों पे Parking करने पे गाड़ी को टो किया जा सकता है। फ्रेंड्स, मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि अगर आप पब्लिक प्लेस पे या public road पे 10 घंटे या उससे ज्यादा अपनी गाड़ी को पार्क करके छोड़ देते हो और उस वजह से उस रोड पे जो ट्रैफिक का मूवमेंट है वो या तो स्लो हो जाए या ट्रैफिक जाम लग जाए, तो अकॉर्डिंग टू सेक्शन 127 और 201 ऑफ मोटर व्हीकल एक्ट आपकी गाड़ी को टो करके ले जाया जा सकता है और उसके ऊपर में Fine लगाया जा सकता है। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि according to rule public road पे कहां कहां पे गाड़ी को पार्क किया जा सकता है। तो रूल में साफ-साफ ये कहा गया है कि अगर public road में आप अपनी गाड़ी को पार्क कर रहे हो तो आपकी गाड़ी के Parking की वजह से उस रोड पे गाड़ी चलाने वाले लोगों को या फिर उस रोड पे पैदल चलने वाले लोगों को किसी भी तरह की परेशानी, खतरा नहीं होना चाहिए और ट्रैफिक का जो मूवमेंट है वो रुकना नहीं चाहिए। साथ ही ये भी कहा गया है कि अगर आप अपनी गाड़ी को उस एरिया पे पार्क करते हो जो कि आपके एरिया के Nagar nigam के द्वारा Parking जोन डिक्लेयर किया गया है, तो फिर आपकी गाड़ी के Parking से किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं है और आपके गाड़ी पे ना तो Fine लगेगा ना ही उसे टो करके ले जाया जा सकेगा। फ्रेंड्स, कई बार ऐसा भी हो सकता है कि Towing के वक्त गाड़ी डैमेज हो जाती है। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि देखिए आजकल हर कुछ प्राइवेट हो रहा है। आपने गौर किया हो कि जो Nagar nigam वाले जो हमारी Parking का चार्ज लेते हैं वो भी प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर को चला गया है। इसी तरह से जो Towing है वो भी प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर को चला गया और मैक्सिमम टाइम पे जो Towing वैन होती है वो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर की होती है। तो अगर Towing के वक्त आपकी गाड़ी किसी भी तरह से डैमेज हो जाए तो नियम ये कहता है कि जो Towing कॉन्ट्रैक्टर है वो जो भी डैमेज हुआ है उसका भुगतान करेगा और अगर Towing कॉन्ट्रैक्टर पैसा देने से मना करे तो फिर आप इसके लिए अपील कर सकते हो और कोर्ट में केस भी कर सकते हो। फ्रेंड्स, अब अगर हम लोग Towing और Parking के Fine की बात करें तो आपको तो पता है कि भारत जो है वो विविधताओं का देश है। यहाँ हर 20 से 30 किलोमीटर के बाद वेशभूषा, बोली चाली सब चेंज हो जाती है और इसी तरह जो Fine है वो भी चेंज हो जाता है, क्योंकि ज़्यादातर जो फाइन्स होते हैं वो सेंट्रल या स्टेट लेवल पे नहीं होते हैं, डिस्ट्रिक्ट आरटीओ लेवल पे ही होते हैं और सेम ऐसा ही Parking और Towing Fine के साथ भी है। फिर भी मैं आपको एक एवरेज के तौर पर बता दूं कि ज़्यादातर क्या होता है कि जो Two Wheeler का Parking Fine होता है वो दो सौ रुपये होता है, जो थ्री व्हीलर का होता है वो पाँच सौ रुपये होता है, जो फोर व्हीलर का होता है वो सात सौ होता है और जो सिक्स व्हीलर या फिर जो ट्रक्स वगैरह है उनका दो हज़ार से पाँच हज़ार रुपये तक होता है।
इसके साथ ही कई बार जो Towing का चार्ज अलग से जोड़ा जाता है, जहां पे देखा गया है कि जो Two Wheeler को अगर टो किया गया है तो उसका चार्ज होता है पचास रुपए, अगर फोर व्हीलर को टो किया गया है तो उसका चार्ज होता है अढ़ाई सौ रुपए। फिर भी मैं आपको बता दूं कि हर एक एरिया का जो Municipal Corporation होता है वो चार्जेस अलग-अलग लेती है, जिसके बारे में आप गूगल में सर्च करके अपने एरिया के Municipal Corporation का जो Parking और Towing का चार्ज है वो जान सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने आपको India में Towing और Parking से रिलेटेड जो रूल है इसके बारे में डिटेल में बताया है। वैसे इससे पहले के वीडियोस में मैंने आपको बताया है कि जो रोड पे व्हाइट और येलो लाइंस होते हैं उनका क्या मतलब होता है, बाइक का Toll Tax क्यों नहीं लगता है, पुलिस के पकड़ने पे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स को दिखाना जरूरी है, 62 Traffic Safety Signs का क्या मतलब होता है और India में हाईवे में जो माइलस्टोन दिखाई देते हैं तो उन अलग-अलग रंगों का क्या मतलब होता है। सारे ही वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा। साथ ही अगर आपका कोई भी डाउट हो इस तरह का तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.